अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे वेलकम कहती हूँ। हम लोग जो पोएम डिस्कस करें that is the Prologue to the Canterbury Tales, जिसको लिखने वाले सर Geoffrey Chaucer. अब तक हम लोगों ने इस पोएम की 478 नंबर तक लाइन को कवर कर लिया हुआ है। आज के लेक्चर में हम लोगों ने 479 लाइन से अपनी टेक्स्ट को शुरू करना है। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने वाइफ ऑफ बाथ के करेक्टर को कवर किया था। आज के लेक्चर के अंदर हम लोग पार्सन के करेक्टर को कवर करने वाले हैं। तो टाइम को वेस्ट किए बगैर हमारे लेक्चर को हम शुरू करते हैं। तो टेक्स्ट को डिस्कस करने से पहले मैं आपको थोड़ी सी पैराफ्रेजिंग बता दूं कि चौसर क्या कहता है पार्सन के बारे में। चौसर कहता है, हमारे साथ इस पिलग्रिमेज के अंदर एक अच्छा आदमी भी था और वो अच्छा आदमी रिलीजियस मैन था। बेसिकली ये एक एक्लीजियास्टिकल करेक्टर है। एक्लीजियास्टिकल करेक्टर्स जो है उनके अंदर हमारे पास जो करेक्टर्स आते हैं वो है prioress, monk, friar, summoner, pardoner, parson, clerk. ठीक है, ये कैरेक्टर्स आते हैं। और एक्लीजियास्टिकल करेक्टर्स उनको कहते हैं जिनका लिंक चर्च के साथ होता है, जिनका लिंक रिलीजन के साथ होता है। इसके अलावा Prologue to the Canterbury Tales का एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, Chaucer's treatment of ecclesiastical characters in the Prologue to the Canterbury Tales. और इन एक्लीजियास्टिकल करेक्टर्स के थ्रू, इन रिलीजियस करेक्टर के थ्रू चौसर जो है वो उस टाइम पीरियड पे चर्च के अंदर जो करप्शन थी उस करप्शन को हाईलाइट कर रहा है, सटायर कर रहा है रिलीजन के ऊपर। इन सब एक्लीजियास्टिकल करेक्टर्स के अंदर कोई ना कोई हमें करप्शन देखने को मिलेगी एक्सेप्ट पार्सन। पार्सन जो है वो हम लोगों को इनोसेंट करेक्टर के तौर पे दिखाया जाएगा और चौसर बताएगा though he is a poor parson, ये एक पुअर पार्सन है, लेकिन फिर भी दो ही इज़ अ पुअर, ये सपोर्ट करता है, हेल्प करता है, डोनेट करता है, चैरिटी करता है गरीबों को जो इससे भी गरीब है, जो खाना नहीं खा सकते ये उनको खाना खिलाता है, जिनके पास पैसे नहीं है उनको पैसे देता है, जितना इसके पास होता है, जितना ये कर सकता है उतनी ही लोगों की हेल्प करने की कोशिश करता है। Though he is poor but he is rich in ideas. Parson कहते किसे हैं? बेसिकली एक रेक्टर, एक विकार, एक क्लरिक, यानी कि एक क्लर्जी मैन को, एक चैपलेन को पार्सन कहते हैं। अब मैं बता रही थी आपको कि चौसर कहता है हमारे पास एक रिलीजियन मैन था जो कि एक बहुत ही गुड, मतलब बाय करैक्टर बहुत अच्छा था, किसी टाउन से बिलोंग करता था और वो उस टाउन का एक पुअर पार्सन था, लेकिन वो अपनी थॉट्स में और अपने वर्क में बहुत रिच था।
वो एक क्लर्क यानी कि एक क्लर्जी मैन था, एक प्रीस्ट था, साथ ही साथ क्या था, वो एक लर्नड मैन भी था, काफ़ी पढ़ा लिखा आदमी था। ये जो क्राइस्ट की गॉस्पेल बुक है उनको ट्रूली और फेथफुली लोगों को प्रीच करता था। और जो भी परिशनर्स थे, मतलब इसके चर्च के आसपास रहने वाले लोग जो इसके पास बाइबल सीखने के लिए आते थे, गॉस्पेल सीखने के लिए आते थे, ये उनको डिवोटेडली पढ़ाता था, सिखाता था, प्रीच करता था। प्रीच मीन तबलीग करना। ये पर्सन यानी कि जो पार्सन था हमारे पास, ये काफ़ी कंपैशनेट, काफ़ी बेनेवलेंट पर्सन था और इसके अलावा ये वंडरफुली डिलीजेंट डिलीजेंट था, काफ़ी रिच आइडियाज़ रखता था। और जब भी एडवर्सिटी का टाइम पीरियड आता, यानी कि ऐसा टाइम जब लैक ऑफ फूड होता, पैसा ना होता, खाने को कुछ ना होता, उस टाइम पे काफ़ी कंटेंटेड रहता था, काफ़ी पेशेंट, सब्र का इजहार करता था, हमेशा सब्र से काम लेता था। और ये ऐसा आदमी था जिसकी वाकई में तारीफ़ की जाए, the one who really deserves reward और प्रेज। और कोई बंदा जो चर्च के टैक्सेस नहीं देता था, ये उस पर्सन को कर्ज करना अच्छा नहीं समझता था, यानी कि उस पर्सन को बद्दुआ देना अच्छा नहीं समझता था। और जो बंदा टैक्स नहीं दे पाए उसको कोई कर्ज करे, ये उसके लिए एक ग्रेट डिसलाइक रखता था। एनी how ये इसकी ड्यूटी का पार्ट था कि जो पुअर पर्सन्स थे, जो पुअर लोग थे, उनसे टैक्स लेना था इसने चर्च के लिए। अब यहाँ तक कि ये उनसे फीस चार्ज करता था, उनसे टैक्सेस लेता था चर्च के लिए, लेकिन ऑन the other hand वो लोग जो कि गरीब थे, जो पुअर परिशनर्स थे, जो पुअर लोग थे इसके पास आते थे, ये उनकी भी हेल्प करता था, उनको भी ये आर्म्स प्रोवाइड करता था, आर्म्स मीन्स फूड प्रोवाइड करता था, मनी प्रोवाइड करता था out of his own offerings. Offerings मतलब जो किसी बंदे को गिफ्ट मिलते हैं या किसी बंदे को कोई पैसा दिया जाता है उस चीज़ से, ठीक है। तो वो अपने जो इसको गिफ्ट मिला है, जो इसको पैसे मिले, वो उन पैसों से गरीबों की भी मदद किया करता था। और इसके पास जितना भी था ना, ये उसके अंदर कॉन्टेंटेड था, ठीक है। He never complain for anything, उसने कभी भी कंप्लेन नहीं की। जो इसके पास थोड़ा था वो इसके लिए वही काफ़ी था, कॉन्टेंटेड पर्सन था ये। फिर चौसर बताता जो पार्सन था ना, उसका पैरिश, उसका चर्च, उसका जो एरिया है वो काफ़ी वाइड था और उसके जो घर थे वो काफ़ी दूर दूर थे। किसके घर? जिस पैरिश में, जिस एरिया में ये है, उस जगह के घर, ठीक है, काफ़ी दूर दूर थे। कहता अगर बारिश होती या थंडर होता, कुछ भी होता, कोई पर्सन बीमार हो जाता या फिर किसी की भी हालत ख़राब हो जाती, वो इस पार्सन को बुलाते तो पार्सन हेजिटेट नहीं फील करता था। पार्सन क्यों ना इसको दूर दूर जाना पड़ता, क्यों ना कोई अमीर होता या गरीब होता, हर एक के पास जाता था उसको मिलने के लिए, उसकी हालत, उसकी तबीयत पूछने के लिए। ख्वाह इसको अपने पाँव पे जाना पड़े या फिर इसको एक स्टिक अपने हाथ में पकड़ के चलना पड़े। और ये जब भी कोई भी प्रीचिंग करता था तो उसको सिखाने से पहले खुद उसके ऊपर प्रैक्टिस किया करता था। और ये लेसन इसने खुद गॉस्पल से सीखा था, जिसमें लिखा था डूइंग बिफोर टीचिंग, यानी कि करने से पहले, सॉरी, सिखाने से पहले खुद करना। ठीक है, ये गॉस्पल के अंदर मैसेज था। गॉस्पल मीन इंजील। तो इसने वहाँ से ही मैसेज लेकर खुद पहले अपनी लाइफ के अंदर अप्लाई किया एंड then लोगों को प्रीच किया। और ये कहता था if gold rust iron will then rust irreparably. मतलब है इस बात का कि अगर गोल्ड स्पॉइल हो गया तो आयरन भी स्पॉइल हो जाएगा। या फिर इसको अगर हम सिंपल वर्ड में देखें तो ये कहना चाह रहा है कि अगर प्रीचर ही करप्ट होगा तो इसके जितने भी फॉलोअर्स हैं वो भी सारे के सारे करप्ट होंगे। इसलिए प्रीचर को पहले अच्छा होना चाहिए ताकि इसके फॉलोअर्स भी अच्छे हों। कि अगर एक प्रीस्ट जिसके ऊपर हम ब्लाइंडली ट्रस्ट कर रहे हैं वो हमारे साथ खेल खेलेगा, करप्शन करेगा, तो अगर प्रीस्ट का ये हाल है तो फिर जो आम आदमी है वो करप्शन करे या फिर वो करप्ट हो तो उस पर हैरान होने की बात नहीं है, क्योंकि जब लीडर ही करप्ट है तो फिर उसको फॉलो करने वाले भी ऑटोमेटिकली करप्ट होंगे। अगर एक पी जो प्रीस्ट है, जो प्रीचिंग करने जा रहा है, वो खुद अपने आप को अगलीनेस से, करप्शन से साफ नहीं रखेगा, तो फिर एक शेफर्ड जो है जिसने अपनी भेड़ बकरियां चलानी है,
वो कैसे अपनी भेड़ बकरी को नीट एंड क्लीन रख पाएगा?
यहाँ पे वो अपने आप को कर रहा है शेफर्ड से कंपेयर। ठीक है, शेफर्ड का काम क्या है? भेड़ बकरियां चलाना, और प्रीस्ट का काम क्या है? लोगों को प्रीच करना। कहते हैं जब करप्ट हो शेफर्ड ही तो कैसे अपनी भेड़ बकरियों को साफ करेगा? इस तरह से जब करप्ट हो प्रीस्ट ही तो वो कैसे अवाम को पाक साफ करेगा? तो ये कहता है कि ये प्रीस्ट ही है जो दूसरों के लिए एग्जाम्पल को सेट करते हैं, दूसरों के लिए रोल मॉडल्स बनते हैं। इसलिए एक प्रीस्ट को साफ सुथरा होना चाहिए, करप्शन से फ्री होना चाहिए। अब पहले जितना मैंने आपको बता दिया उन लाइंस को डिस्कस करते हैं, देन फर्दर पैराफ्रेजिंग करके फर्दर लाइंस को डिस्कस करेंगे। टेक्स्ट देखें, a good man was there of religion, कहता हमारे साथ एक रिलीजन का गुड मैन था। And was a poor parson of a town, वो पूरे टाउन का एक पुअर पार्सन था। ऑफ अ टाउन यानी कि किसी एक टाउन का, फेमस टाउन से नहीं बिलोंग कर रहा। But rich he was of holy thought and work, कहता अगर इसके वर्क और थॉट के लिहाज से बात की जाए तो वो काफ़ी रिच था उसमें, मतलब he has a great holy thought, उसके पास होली थॉट है, वो पाकीज़ा सोच रखता है, उस सोच के लिहाज से, अपने काम के लिहाज से वो एक बड़ा आदमी है। He was also a learned man, a clerk, कहता वो एक क्लर्क था, मीन्स एक क्लर्जी मैन था। On the basis of his प्रोफेशन, अपने प्रोफेशन के लिहाज से वो एक लर्नड मैन भी था, काफ़ी पढ़ा लिखा आदमी भी था। That Christ gospel truly world preach, कहता है ये थ्रू आउट लोगों को ट्रूली और फेथफुली क्राइस्ट की गोस्पल की प्रीचिंग किया करता था। उसके बाद है his parishioners devotedly would he teach, कहता अपने परिशनर्स को ये डिवोटेडली पढ़ाया करता था, डिवोटेडली बड़े दिल के साथ सिखाया करता था गॉस्पल्स की प्रीचिंग को। Benign he was and wonder diligent. Benign कहते हैं बेसिकली ऐसा पर्सन जो कंपेशनेट हो, जो बेनिवलेंट हो, रहम दिल हो। कहते हैं वंडरफुली डिलीजेंट था और साथ ही साथ ये एक रहम दिल आदमी भी था। And in adversity full patient, कहता है जब एडवर्सिटी का टाइम आए, बुरा टाइम आए, उसमें ये फुल पेशेंट दिखाया करता था, बड़ा सब्र दिखाया करता था। एंड सच ही वाज ये प्रिव्ड ऑफन सिथ, स्विच मतलब सच कि बहुत से मौक़ों पे ये एक काइंड हार्टेड मैन के तौर पे हमारे सामने आया है। अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट लाइंस थी हमारे पास, लाइन नंबर 479 यानी कि ओपनिंग से लेकर लाइन नंबर 480 ये सेकंड लाइन तक, ये इम्पोर्टेंट लाइंस हैं पहली दो। चलें अगली स्लाइड पे चलते हैं। Full loath were him to curse for his thieves, thieves कहते हैं टैक्स देने वाले लोग, कि वो लोग जो कि पुअर लोग थे, जो टैक्स नहीं दे सकते थे, ही नेवर हेटेड देम, इसने कभी भी उनसे नफरत नहीं की। और वो जो उनको कर्ज करते थे ये उनको पसंद नहीं करता था। But rather would he even out of doubt, even मतलब गिव हिमसेल्फ, खुद देना, डाउट मतलब विदाउट एनी डाउट, ठीक है कि हाँ हालांकि ये रिच मैन नहीं था, हाँ ये जो गरीब लोग थे उनसे चर्च के लिए टैक्स लिया करता था, लेकिन ऑन द अदर हैंड जो इसके परिशनर्स थे, जो कि पुअर परिशनर्स थे, जिनके पास खाने को कुछ नहीं था, ये उनको अपनी जेब से, अपनी पॉकेट से, अपने आर्म से उनको फूड दिया करता था, उनकी हेल्प भी किया करता था, उनको मनी भी प्रोवाइड किया करता था। On to his poor parishioners about, जो इसके पुअर परिशनर्स थे, जो इसके पुअर फॉलोअर्स थे, उनको। Of his offering and eke of his substance, offering मतलब जो चीज़ें, जो तोहाइफ, जो गिफ्ट्स इसको मिल रहे हैं, ठीक है, और सब्सटेंस जो इसके पास जो भी कुछ सोर्सेज हैं खाने के, कहता है जो भी इसके पास पैसा है या जो भी इसके पास सोर्सेज हैं, उन सोर्सेज से ये इन गरीब लोगों की, इन पुअर परिशनर्स की हेल्प किया करता था। He could in little thing have sufficiency, यानी कि इसके पास बहुत थोड़ा भी हो, कुछ बहुत कम क्वांटिटी में भी हो, ये उसमें भी उसको।
सफिशेंट समझता था, यानी कि कॉन्टेंटमेंट फील करता था। He was contented with his lot, जो भी इसके पास है उसके साथ ये सेटिस्फाइड है, इसने कभी भी कंप्लेन नहीं किया। वाइड वाज his parish, कहते हैं इसके जितना जो पैरिश था वो वाइड था। And houses far asunder, asunder मतलब दूर दूर, जहाँ पे उस पैरिश पे जहाँ पे जो घर थे वो दूर दूर बने हुए थे। But he net left and nat for rain न थंडर, कहता लेकिन कोई भी बात हो, कैसे भी हालात हो, यानी कि बारिश हो रही हो या फिर थंडर हो रही हो और ये खुद बीमार हो, ठीक है, ये खुद बीमार है, बारिश हो रही है, थंडर हो रही है और वहाँ पे कोई और भी बीमार हो जाए, in sickness nor in mischief to visit, ठीक है, कोई और भी बीमार हो जाए तो क्या करता है, ये उनको मिलने के लिए जाता है। To fairest in the in his parish much and little light, much ज़्यादा लाइट थोड़ा, और फेरेस्ट मतलब दूर दूर, इन his parish इसके जहाँ पे जो पैरिश है वहाँ पे, तो कहता है इसके पैरिश में लोग करीब करीब हों या दूर दूर हों, रिच हो या पुअर हो, ये उन सबको मिलने जाता था। अपॉन his feet अब पैदल जाता था, and in his hand a stick, staff या स्टिक अपने हाथ में पकड़ के जाता था। बेशक इसको पैदल जाना पड़े, ये पैदल जाता था उनसे मिलने के लिए, या फिर ये अपने हाथ में एक छड़ी पकड़ के जाता था जो इसका सहारा बन सके चलने में। This noble ensample to his sheep he gave, sheep he gave मतलब जो इसके फॉलोअर्स हैं उनको, ये अपने जो फॉलोअर्स थे उनके लिए एक नोबल एग्जाम्पल बनना चाहता था, क्योंकि इसका बिलीफ ही यही था कि अगर प्रीस्ट जो है, जो प्रीचिंग कर रहा है वो खुद प्योर होगा तो इसकी शीप्स जो हैं यानी कि जो इसके फॉलोअर्स हैं वो भी प्योर होंगे। That first he wrote and afterward he taught. अब इसने क्या सीखा था, इसने ये, ये, ये करता ये था कि पहले ये खुद अमल करता था, फिर ये दूसरों को सिखाता था। ये इंपॉर्टेंट लाइन है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं। Out of gospel he thou words caught, कहते हैं इसने गोस्पल से यानी कि बाइबल से वर्ड्स सीखे थे और वो क्या थे, and this figure he added eke thereto, और इसने इसको अपनी लाइफ के अंदर अप्लाई कर लिया था। That if gold rust what shall iron do, कि अगर गोल्ड ही रस्ट हो जाए तो फिर आयरन क्या करेगा, आयरन तो खुद भी रस्ट होगा ना। अब कहता है अगर गोल्ड ही स्पॉइल्ड हो जाए तो आयरन भी स्पॉइल्ड हो जाएगा। It means कि अगर प्रीचर ही करप्ट हो तो इसके फॉलोअर्स भी करप्ट होंगे। तो इसने ये लाइन यानी कि डूइंग बिफोर टीचिंग वाला जो अमल था वो बाइबल से सीखा था कि अगर सोना ही ख़राब हो तो आयरन भी ख़राब हो जाता है, तांबा भी ख़राब हो जाता है। एंड अगेन ये इंपॉर्टेंट लाइन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है। कहता है for if a priest be foul on whom we trust, अगर प्रीस्ट ही धोखेबाज हो तो हमें किस पे ट्रस्ट करना चाहिए। No wonder is a lewd man to rust. तो कहता है इसमें फिर हैरान होने की बात नहीं है कि अगर एक ले मैन, एक आम आदमी भी करप्ट हो, जब अगर प्रीस्ट ही करप्ट होगा।
तो ये दोनों लाइन इंपॉर्टेंट लाइन है। Then है सॉरी ये भी no wonder is a laird man ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है। एंड then है and shame it is if a priest take keep कहता तो ये एक प्रीस्ट के लिए शेमफुल बात है। कौन सी बात है? शेमफुल कौन सी बात? A shitten shepherds and a clean sheep कि अगर एक शेपर्ड ही करप्ट हो तो वो कैसे अपनी शीप को क्लीन करेगा? इसी तरह से अगर एक प्रीस्ट ही करप्ट हो तो वो कैसे अपने फॉलोअर्स को नीट एंड क्लीन करेगा? Well ought a priest ensample for to yive yive मतलब जो लोग हैं उनके लिए, दूसरों के लिए। कहता है it is a priest who set example for others जो दूसरों के लिए एग्ज़ाम्पल सेट करता है। By his cleanse how that this sheep should live तो प्रीस्ट को खुद को साफ़ सुथरा करके दूसरों को भी सिखाना चाहिए कि कैसे वो खुद को साफ़ करें और कैसे वो खुद को पैराडाइज में, जन्नत में लेके जाएँ। साफ़ करना मतलब अंदर से स्पिरिचुअली प्योर करना। इतना क्लियर हो गया आपको? अब नेक्स्ट लाइंस को डिस्कस करते हैं। उनसे, उनको डिस्कस करने से पहले मैं आगे आपको उनकी पैराफ्रेजिंग बता दूँ कि वहाँ पे चौसर क्या कह रहा है फर्दर पार्सन के बारे में। कहते हैं पार्सन ऐसा पार्सन है जिसने अपनी एब्सेंस में कोई अदर सबऑर्डिनेट हायर नहीं किया हुआ था, जो इसकी एब्सेंस के अंदर इसके पैरिश में प्रीच कर सके। इसका सोचना ये था कि अगर किसी और को ये हायर कर लेता है, किसी और क्यूरेट को यहाँ पे ये हायर कर लेता है जो इसकी एब्सेंस में प्रीच करे, और इससे ही क्या होगा, इससे ये होगा कि ये खुद हार्ड वर्किंग नहीं कर रहा, तो इसने ये किया है अपनी एब्सेंस में किसी और को ले आया है। इससे क्या होगा, इससे जो इसकी शीप है, जो इसके फॉलोअर्स हैं, वो क्या होंगे, वो खुद गुनाहों के दलदल में फंस जाएँगे, वो खुद करप्ट हो जाएँगे। करप्ट किस तरह से? कहता है जो करना है खुद करना है, खुद करके अर्न करना है। अगर खुद करके अर्न नहीं करोगे तो it means कि आप अपने काम के साथ लॉयल्टी नहीं दिखा रहे हो। तो कहते हैं जब आप अपने काम के साथ लॉयल्टी नहीं दिखाओगे तो जो आपके शीप हैं, जो आपके फॉलोअर्स हैं, वो भी वैसे ही हो जाएँगे, वो भी अपने काम के साथ लॉयल्टी नहीं दिखा पाएँगे। और अगर पार्सन ऐसा कर लेता तो इस तरह करके, यानी कि ये अपनी एब्सेंस के लिए एक क्यूरेट हायर करके ये लंदन भी जा सकता था, ये सेंट पॉल के कैथेड्रल भी जा सकता था और वहाँ पे चेंट्री करके ये ज़्यादा अच्छा पैसा कमा सकता था। और ये क्या थी? ये एक लालच होती। तो कहता अपनी इस लालच की वजह से, यानी कि ये लालची नहीं बना ना, अगर ये लालची बनता तो जो इसके परिशनर्स थे वो सब डूब जाते। डूबते किसमें? गुनाहों के दलदल में। तो अपने परिशनर्स को इसने कभी भी अकेला नहीं छोड़ा, इसी बेस पे ना ये लंदन गया ना ये सेंट पॉल के कैथेड्रल पे गया। और अगर ये सेंट पॉल के कैथेड्रल पे जाता तो वहाँ पे बिल्कुल कम काम करके वहाँ पे ये ज़्यादा पैसा कमा लेता।
तो इस पार्सन ने ऐसा नहीं किया। ये पार्सन जिस पैरिश से बिलोंग करता है, ये वहीं पे ही रहा, इसने वहीं पे प्रीचिंग की और जो इसके परिशनर्स थे, इसने उनका भी ख्याल रखा और उनको भी ये प्रीच करता गया। इसने खुद के अंदर पैसे की लालच नहीं आने दी। और ना ही इसने किसी कमर्शियल सोसाइटी से या फ्रेटर्नल सोसाइटी से, जो इसके बिल्कुल सोसाइटी नेबरिंग सोसाइटी है, वहाँ पे जाकर किसी से हेल्प मांगी। इसने किसी से भी कभी इसको फाइनेंशियली तौर पे सपोर्ट करने का नहीं कहा। और इसीलिए कि दूर लंदन में जाता, कि हायर तौर पे मतलब काफ़ी ज़्यादा पैसा कमा लेता, उसकी बजाय इसने प्रेफर किया अपने ही पैरिश को और जो परिशनर्स थे इसके, जो इसके फॉलोअर्स थे, उनको जो ज़रूरत थी, उनकी ज़रूरत का इसने ख्याल रखा। और इसने ऐसा क्यों किया? इसका ये मानना था कि इस तरह करने से जो इसने अपना पूरा झुंड तैयार किया हुआ है शीप का, यानी कि जो भेड़ें इसने तैयार करके रखी हैं, अगर ये उनको अकेला छोड़ के जाता है तो कोई ना कोई वुल्फ यानी कि भेड़िया आके उनके ऊपर अटैक कर देगा, इनकी जो फिर जो भेड़ें हैं वो सारी की सारी ख़राब हो जाएंगी, मर जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी। तो अगर सिंपल वर्ड्स में देखा जाए तो ये कह रहा कहना चाह रहा है कि ये खुद कौन है? शेपर्ड। हिफाजत किसकी कर रहा है? भेड़ों की। भेड़े कौन है? इसके फॉलोअर्स, यानी कि ये ह्यूमन बीइंग को जो इसके फॉलोअर्स हैं उनके लिए भेड़ों का वर्ड यूज़ कर रहा है और अपने लिए शेपर्ड का भी वर्ड यूज़ कर रहा है, और जो आके उन फॉलोअर्स को डिस्ट्रैक्ट कर दे उनके लिए वुल्फ का वर्ड यूज़ कर रहा है। तो कहता इस तरह करने से यानी कि मैं अपनी शेपर्ड्स को, सॉरी, अपने शीप्स को छोड़ कर नहीं ना जा रहा, यानी कि मैं अपने परिशनर्स को छोड़ के नहीं ना जा रहा। इस तरह से क्या होगा, इस तरह से जिनको मैंने तैयार किया है रिलीजियस तौर पे, उनको कोई भी वुल्फ आके अटैक नहीं कर सकेगी। जिसके लिए चौसर ने कहा कि एक ट्रू शेपर्ड था, एक काफ़ी अच्छा शेपर्ड था जो पैसों के लिए नहीं चलता था बल्कि लोगों की हेल्प करने की कोशिश करता था। ये बहुत होली और वर्चुअस था और ये जितने भी ऑर्थोडॉक्स पार्सन्स थे उनको भी पसंद करता था, यानी कि प्रोफेशनल जेलसी का भी एलिमेंट नहीं था इसके अंदर। और जितने भी गुनाहगार लोग थे ये उनकी तरफ सख्त एटीट्यूड नहीं दिखाता था, ना ही इसकी स्पीच के अंदर कोई एग्रेसिव टोन नज़र आती थी या फिर डराने वाली आवाज़ नज़र आती थी। ये बहुत ही हम्बल और काइंड हार्टेड था towards his teaching, towards his parishioners. जितने भी ये परिशनर्स थे उन सबको ये पैराडाइज में जाने के वेज बताता रहता था। और कोई भी परिशनर्स अपने लो या हाई स्टेटस होने की बेस पे एक दूसरे का मजाक उड़ाता था तो ये पार्सन उनको डांट देता था और उनकी इंसल्ट करता था इस चीज़ पे, क्योंकि इसके लिए एवरीवन इज़ इक्वल। फिर चौसर कहता है मेरे मुताबिक मैं मैं जो जानता हूँ मैं यही कह सकता हूँ कि इससे बेहतर प्रीस्ट हम कहीं पे भी नहीं ढूंढ सकते। ये वो वाहिद प्रीस्ट था जो कि बेटर था और बेस्ट था अपने ओन वेज में। और उसके अलावा ये इसने जो भी पढ़ाना होता था, क्राइस्ट की जो भी टीचिंग लोगों को प्रीच करनी होती थी, whatever he taught first he practiced it in himself.
ये पहले खुद अमल करता था, फिर दूसरों को सिखाता था। He set not his beneficents to hire. Beneficents यहाँ पे वर्ड रेफर कर रहा है चर्च सैलरी को, कि इसने कभी भी किसी पर्सन को, किसी भी क्यूरेट को हायर नहीं किया अपनी एब्सेंस में। And let his sheep encumbered in the mire. Mire मतलब दलदल, कि कहता था कि अगर मैं किसी को अपनी एब्सेंस में यहाँ पे हायर कर लूँ, मतलब मैं किसी को यहाँ पे हायर करके कहीं और चला जाऊँ, तो क्या होगा, जो मेरे शीप हैं, जो मेरे फॉलोअर्स हैं, वो गुनाहों के दलदल में फंस जाएंगे। And ran to London on to Saint Paul's. क्या करता, कहता कि अगर क्या करता ये किसी को हायर कर लेता तो खुद ही चला जाता लंदन में या फिर सेंट पॉल्स में, वहाँ जाके करता, कम काम करता, ज़्यादा अर्निंग मिलती। तो कहता पैसे की इसको लालच नहीं थी, इसको जो फिक्र थी अपनी कौम की थी, अपने फॉलोअर्स की थी, तो ये उनका ज़्यादा सोचता था। इसीलिए उनका सोचते हुए ये ना लंदन गया, ना सेंट श्राइन पे गया, ये कहाँ पे रहा, अपने पैरिश में रहा, इसने किसी को भी हायर नहीं किया। To seek him a chantry for souls, कि वहाँ जाता ये सेंट पॉल में, वहाँ पे चौंट्री करता और वहाँ से उसको अर्निंग होती और बहुत ज़्यादा अर्निंग होती, लेकिन इसने ऐसा नहीं किया। और with a brother brotherhood to be withhold, और ना इसने अपने किसी ब्रदरहुड से, यानी कि जो नेबरिंग सिटी है, जो नेबरिंग विलेज है, उससे किसी से भी कांटेक्ट करने की कोशिश नहीं की कि वो इसको फाइनेंशियल तौर पे सपोर्ट करें। But dwelt at home and kept well his fold, लेकिन क्या किया, ये अपने ही पैरिश में रहा और जो इसके जो पैरिशनर्स थे इसने उनका ख्याल रखा। इस तरह क्या किया, so that the wolf ne made it ne misery, कहता इस तरह क्या हुआ, इस तरह कोई भी वुल्फ आके जो इसके पैरिशर्स थे उनके ऊपर अटैक नहीं कर सकती थी। और इसका ना ही मिस्करी मतलब कहते हैं जो बंदा पैसों का लालच रखता हो, तो कहता है नैट मतलब नो, इसको पैसों की लालच नहीं थी कि ये पैसों की लालच में निकलता और इससे क्या होता पीछे से कोई भेड़िया आके इसकी शीप को तबाह कर देता। He was a
Shepherd and not a mercenary, मतलब ऐसा बंदा नहीं था जो पैसों की लालच रखता, वो एक शेपर्ड था जो कि अपनी अवाम की, अपनी भेड़ों की फ़िक्र करता था। एंड then है and though he holy were and virtuous, कहता हाँ ये होली भी था और विर्चुअस भी था। He was to sinful man not disputous, यानी कि कहता जो आदमी गुनाहगार थे ये उनकी तरफ काफ़ी स्कॉर्नफुल या नफरत वाला एटीट्यूड नहीं रखता था। ने ऑफ his speech dangerous ने डिंग, कहता ना इसकी जो स्पीच थी वो डेंजरस होती थी, ना ख़तरनाक होती थी, ना हाउंडफुल होती थी। But in his teaching discreet and benign, कहता अपनी ये टीचिंग के अंदर काफ़ी डिस्क्रीट और काफ़ी काइंड हार्टेड नज़र आता था कि पोलाइटनेस से लोगों को जन्नत का रास्ता दिखाता था। To drawn folk to heaven by fairness, कि लोगों को
बेवकूफ़ ना बनाए बल्कि फेयरनेस डीलिंग करके हेवन का रास्ता दिखाए। By good example this was his
business. Even के अपने प्रोफेशन के लिहाज से बात की जाए तो ये काफ़ी गुड एग्जाम्पल सेट करता था, दूसरों के लिए रोल मॉडल बनना चाहता था। और कहता, चौसर कहता अगर मैं कहूँ तो इसके प्रोफेशन के लिहाज से इस पार्सन जैसा कोई और पार्सन था ही नहीं। कहता है but it were any person obstinate, obstinate मतलब अगर कोई भी परिशनर होता जो कि खलल डालता यानी कि डिस्टर्बेंस क्रिएट करता, what so he were of high और लो स्टेट, कहता वो परिशनर्स यानी कि अगर हाई रैंक से बिलोंग करता या लो रैंक से बिलोंग करता, किसी भी रैंक से बिलोंग करता, अगर वो डिस्टर्बेंस क्रिएट करता या एक दूसरे की इंसल्ट करता तो ये पार्सन का कैसे रिएक्ट करता था, him would he snub sharply for the nonce, कि उनके इस बिहेवियर की बेस पे, उनके इस एक्ट की बेस पे ये उनको डांट देता, उनकी इंसल्ट करता, क्योंकि to him everyone is equal. And then a better priest I trow that nowhere known yes, कहता अगर मैं कहूँ तो इससे बेहतर प्रीस्ट कभी भी नहीं देखा जा सकता। He waited after no pomp and reverence, इसको किसी भी पैसे की लालच नहीं थी, किसी भी सेरेमनी की लालच नहीं थी, कोई भी डिग्निफाइड किस्म की सेरेमनी होती वहाँ पे नहीं जाता था, ना इसको शोहरत का शौक था, ने मेड हिम अ स्पाइस कॉन्शियंस, ना ये ओवर सोफिस्टिकेटेड कॉन्शियंस रखता था। But Christ lore and his apostle twelve, लेकिन ये जो भी पढ़ाता था डिवोटेडली पढ़ाता था, जो क्राइस्ट की टीचिंग थी, जो उसकी क्राइस्ट की ट्वेल्व अपोस्टल्स थी, उसने उनको काफ़ी डिवोटेडली पढ़ाया। He taught but first he followed it himself, कहता है ये जो भी पढ़ाता था पहले ये खुद इसके ऊपर प्रैक्टिस करता था। और यहाँ पे जो हमारे पास इंपॉर्टेंट लाइन है वो है जिसको मैंने अभी हाईलाइट किया था, this one and last one, जो कि फाइव थर्टी लाइन नंबर बनती है। और यहाँ पे लाइन नंबर फाइव ज़ीरो नाइन से फाइव इलेवन तक, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट लाइंस हैं, इनको आप हाईलाइट कर लीजिएगा। और यहाँ पे हमारा जो करैक्टर है पार्सन का वो हो गया कंप्लीट। I hope कि आपको सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो चुके होंगे। फिर भी कोई कन्फ्यूजन नहीं तो आप मुझसे कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं आपको रिस्पॉन्स ज़रूर करूँगी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।